नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। Rpsc 1st grade परीक्षा में आए हुए मनोविज्ञान के प्रश्नों पर हम चर्चा कर रहे हैं लगातार। ये तीसरा वीडियो नोट है। इसमें हम बात करेंगे 2011 के कॉमर्स के पेपर में आए हुए 30 प्रश्न साइकोलॉजी के ऊपर, ठीक है। तो चलिए वीडियो नोट शुरू करते हैं। तो देखिए, पहला प्रश्न है दोस्तों आपके लिए यहाँ पर 121वां है प्रश्न पत्र के हिसाब से, और आपको सारे आंसर आंसर की के हिसाब से बताए जा रहे हैं जो कि आरपीएससी की साइट से डाउनलोड की हुई है। किस आयु काल में मानसिक विकास अपनी उच्चतम सीमा पर पहुंच जाता है? परीक्षा में ये पूछा गया है। In which age period the maximum mental development is achieved. ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों 15 से 20 वर्ष की जो अवस्था होती है, आयु होती है, इसमें मानसिक विकास अपनी उच्चतम सीमा पर पहुंच जाता है। ठीक है, मैक्सिमम मेंटल डेवलपमेंट यहाँ पर हो चुका होता है। चलिए नेक्स्ट देखिए 122, निम्न में से किस शिक्षण व्यूह रचना का संबंध जनतांत्रिक व्यूह रचनाओं से नहीं है? यहाँ पर पूछा गया है कि निम्न में से किस शिक्षण व्यूह रचना का संबंध जनतांत्रिक व्यूह रचनाओं से नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो है भूमिका व्यूह रचना, रोल प्लेइंग स्ट्रेटेजी। इसका संबंध जनतांत्रिक व्यूह रचना से नहीं है, बल्कि सामूहिक परिचर्चा व्यूह रचना, मस्तिष्क उद्वेलन व्यूह रचना, समस्या व्यूह रचना, ये सारी जनतांत्रिक व्यूह रचनाओं से संबंधित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए 123, अनुदेशन संबंधी जटिल प्रक्रियाओं तथा प्रनियमों में निम्न में से कौन सी व्यूह रचना का प्रयोग किया जाता है? अनुदेशन संबंधी जटिल प्रक्रियाओं तथा प्रनियमों में निम्न में से कौन सी व्यूह रचना का प्रयोग किया जाता है? ये प्रश्न यहाँ पे पूछा गया है। तो इसके अंदर जो राइट आंसर है वो है अविरला गद्य संप्रेषण। ठीक है, अविरल भी हो सकता है ये, अविरला गद्य संप्रेषण, जिसको हम इंग्लिश में समझें तो कॉन्टिन्यूअस प्रोज कम्युनिकेशन। ठीक है, इसका प्रयोग यहाँ पे किया जाता है। नेक्स्ट देखिए 124, संप्रेषण नियंत्रण प्रक्रिया के तीन आधारभूत तत्व कौन से हैं? संप्रेषण नियंत्रण प्रक्रिया के तीन आधारभूत तत्व पूछे गए हैं। Which of the following are the three basic element of cybernetics? ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों लागत, प्रदा और संसाधक। लागत, प्रदा और संसाधक, जिसका यदि हम देखें इंग्लिश में तो इनपुट, आउटपुट और प्रोसेसर। तो यहाँ पे लागत की जगह आगत हो सकता है, ये मिसप्रिंट भी हो सकता है। ठीक है, तो लागत, प्रदा और संसाधक, इसको हम लागत को इनपुट भी मान सकते हैं, तो इसलिए राइट आंसर हुआ यहाँ पे इनपुट, आउटपुट और प्रोसेसर।
ये तीन आधारभूत तत्व हैं संप्रेषण के नियंत्रण प्रक्रिया के। नेक्स्ट देखिए 125, अंतर्दृष्टि सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो सभी को पता है ये तो कोहलर। कौन है? कोहलर। नेक्स्ट देखिए 126, दो बालकों में समान मानसिक योग्यताएं नहीं होती, यह कथन किस मनोवैज्ञानिक का है? मनोवैज्ञानिक ने कहा है कोई भी दो बालक होंगे उनमें समान मानसिक योग्यताएं नहीं होती हैं। ये कथन किसका है? ये है हरलॉक का। हरलॉक कहते हैं कि दो बालकों में समान मानसिक योग्यताएं नहीं होती। Two children have no common abilities. Next चलिए 127, निम्नलिखित में से कंप्यूटर सहायक अनुदेशन में प्रयुक्त टेक्नोलॉजी नहीं है। वह टेक्नोलॉजी जो कंप्यूटर सहायक अनुदेशन में प्रयुक्त नहीं होती वो इनमें से कौन सी है? ये हमें यहाँ पे इसका आंसर देना है। तो राइट आंसर आएगा इसका creative technology. Creative technology computer सहायक अनुदेशन से संबंधित नहीं है, बल्कि hardware technology, software technology, courseware technology computer सहायक अनुदेशन से रिलेटेड है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट देखिए 128, निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर सहायक अनुदेशन में निहित मूल मान्यता या मान्यताएं नहीं है? ठीक है, इनमें से हमें एक कूट चयन करना है, जो आंसर हम चयन करेंगे तो राइट आंसर है यहाँ पे पहला ही दोस्तों ए बी सी, मतलब निम्न में से कौन सी कंप्यूटर सहायक अनुदेशन में निहित मूल मान्यता या मान्यताएं हैं? तो ये तीनों ही हैं। बहुत से विद्यार्थियों को एक ही समय में अनुदेशन प्रदान करा सकते हैं। विधि एवं तकनीकों के प्रयोग में विविधता होती है। विद्यार्थियों की कार्यक्षमता की ऑटोमेटिक रिकॉर्डिंग भी की जा सकती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए 129, निम्न में से कौन सी भाषा कंप्यूटर की नहीं है? एक भाषा, भाषाओं का नाम दे रखा है यहाँ पे, तो कौन सी कंप्यूटर की भाषा नहीं है? तो नहीं वाली चीज़ पे थोड़ा सा ध्यान दे लेना। तो इसका जो राइट आंसर है वो दोस्तों कोस्मो, ये कंप्यूटर की भाषा नहीं है, बल्कि हम बात करें लोगो, कोबल, जावा, ये कंप्यूटर की भाषा हो जाती है। चलिए नेक्स्ट देखिए 130, जब कंप्यूटर पर कार्य कर रहे होते हैं तब कंप्यूटर प्रोग्रामों एवं सूचनाओं को एकत्रित करने के लिए स्मृति का प्रयोग करता है। उस स्मृति को निम्नलिखित में से क्या कहते हैं? उस स्मृति को निम्नलिखित में से क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं दोस्तों रैम, आर ए एम। चलिए नेक्स्ट देखिए 131, इसमें कुछ कंप्यूटर के क्वेश्चन मिल गए हैं आपको। इंटरनेट सेवा का उपयोग करने पर डब्ल्यू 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 अक्षरों का प्रयोग किया जाता है, जिसका आशय क्या है दोस्तों? तो इसका आशय सभी को पता होना चाहिए। इसका आशय सिंपल सा है, world wide web. Option number 3 right answer है। ठीक है, डब्ल्यू डब्ल्यू का होता है वर्ल्ड वाइड वेब।
नेक्स्ट देखिए 133, भारतीय संविधान की धारा 275 के अंतर्गत निम्न में से किसको राज्यों को अनुदान एवं सहायता की अनुशंसा करने का अधिकार यहाँ पर दिया गया है? ठीक है, तो एक सौ दो सौ पिचहत्तर के अनुसार किसको राज्य को अनुदान एवं सहायता प्रदान करने का अधिकार दिया गया है, अनुच्छेद 275 में पूछा गया है। तो इसका जो राइट आंसर आएगा वो आएगा वित्त आयोग। नेक्स्ट देखिए 133, मनोविज्ञान की यह परिभाषा किस मनोवैज्ञानिक द्वारा दी गई है? सबसे पहले मनोविज्ञान ने अपनी आत्मा का त्याग किया, फिर उसने अपने मन या मस्तिष्क का त्याग किया, उसके बाद उसने चेतना का त्याग किया, अब यह व्यवहार की विधि को स्वीकार करता है। तो ये 133 में जो ये परिभाषा है बहुत ही प्रसिद्ध है। तो ये जो परिभाषा है दोस्तों ये है वुडवर्थ की। ठीक, इसकी परिभाषा है वुडवर्थ की। नेक्स्ट देखिए 134, एक राष्ट्र के विद्यालय उसके जीवन के अंग हैं जिनका विशेष कार्य है उसकी आध्यात्मिक शक्ति दृढ़ बनाना, उसकी ऐतिहासिक निरंतरता को बनाए रखना, उसकी भूतकाल की सफलताओं को सुरक्षित रखना और उसके भविष्य की गारंटी करना। उक्त कथन किसके द्वारा किया गया है या कहा गया है? ठीक है, ये जो कथन कहा गया है दोस्तों ये टीपी नन का है। किसका है? टीपी नन का। चलिए नेक्स्ट देखिए 135, निम्नलिखित में से कौन सा कारक अधिगम को प्रभावित करने वाला नहीं है? ध्यान दीजिए प्रश्न पर, अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक जो नहीं है उसे हमें यहाँ पे चूज करना है, तो वो है उद्देश्यहीनता, एम लेन, एम लेसनेस। ये जो होता है ये अधिगम को प्रभावित करने वाले कारकों में शामिल नहीं होता, जबकि ये अधिगमकर्ता, अधिगम अनुभव, मानव और भौतिक संसाधन, ये सारे अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट देखिए 136, वाटसन द्वारा लिखित एवं वर्ष 1925 में प्रकाशित लोकप्रिय पुस्तक कौन सी है? वाटसन ने लिखा था, 1925 में प्रकाशित हुई थी, तो ये लोकप्रिय पुस्तक कौन सी है? ये है व्यवहारवाद। नेक्स्ट देखिए 137, अधिगम आदतें ज्ञान एवं अभिवृत्तियों को अर्जित करना है। अधिगम क्या है? आदतें, ज्ञान और अभिवृत्तियों को अर्जित करना है। उक्तानुसार अधिगम को किसने परिभाषित किया? इसको परिभाषित किया क्रो एंड क्रो ने। ये परिभाषा एक तरीके से हम कह सकते हैं क्रो एंड क्रो की है। नेक्स्ट देखिए 138, निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था संप्रत्यों के संपूर्ण विकास की अवस्था है? पियाजे के अनुसार निम्न है। मतलब कौन सी अवस्था संप्रत्यों के संपूर्ण विकास की अवस्था है? ये हमें पियाजे के अनुसार निम्न दे रखे हैं, तो इनमें से हमें चूज करनी है कौन सी राइट आंसर है, वो है अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। Which stage from the following is the concept of complete development stage according to पियाजे? चलिए नेक्स्ट देखिए 139, किशोर अवस्था में सामाजिक विकास पर जिसका प्रभाव नहीं पड़ता वह निम्न में से कौन सी है? किशोर अवस्था में सामाजिक विकास पर जिसका प्रभाव नहीं पड़ेगा वो होती है अभिवृत्ति, या जिसको इंग्लिश में हम कहते हैं एटीट्यूड। इसका सामाजिक विकास पर प्रभाव नहीं पड़ता। नेक्स्ट देखिए 140, किशोरों में संवेग के नियंत्रण का सबसे अच्छा उपाय निम्न में से कौन सा है? किशोरों के संवेगों के नियंत्रण की बात करें तो सबसे अच्छा उपाय जो है वो कौन सा है? वो है शोधन। कौन सा? शोधन। नेक्स्ट देखिए 141, किशोर अवस्था में चरित्र निर्माण प्रक्रिया से जो अवस्था संबंधित है वह निम्न में से है। इन ऑप्शंस में से चरित्र निर्माण की बात करें प्रक्रिया जो किशोरावस्था से संबंधित है वो है ऑप्शन नंबर 2, आधारहीन आत्मचेतना अवस्था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए 142, किशोर अवस्था की मुख्य विशेषता निम्न में से है कौन सी? मुख्य विशेषता पूछी गई है किशोर अवस्था की, तो यहाँ पे आएगा आत्मचेतना। ठीक है, किशोर अवस्था की मुख्य विशेषता है ये। नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए 143, कार्यात्मक प्रतिबद्धता सिद्धांत प्रक्रिया में मुख्य कारक निम्न में से कौन सा है? ठीक है, which of the following is the main factor in operant conditioning theory. इसमें जो राइट आंसर है दोस्तों वो है पुनर्बलन। कार्यात्मक प्रतिबद्धता सिद्धांत प्रक्रिया में मुख्य कारक होता है पुनर्बलन। 144, प्रशिक्षण एवं अनुभव के द्वारा व्यवहार में होने वाले परिवर्तन को सीखना या सीखना या अधिगम कहते हैं। यह कथन किस मनोवैज्ञानिक का है? देखिए इसमें बहुत सारी परिभाषाएं आई थी इस पेपर में, ये हमें देखने को मिला है। कुछ प्रश्न यहाँ पे कंप्यूटर के भी थे। ठीक है, तो यहाँ पे हमें जो ये परिभाषाओं वाले प्रश्न हैं ये सारे जो भी अभी तक मिले हैं सारे महत्वपूर्ण हैं आज की दृष्टि से भी देखें तो। तो प्रशिक्षण एवं अनुभव के द्वारा व्यवहार में होने वाले परिवर्तन को सीखना या अधिगम कहते हैं। ये जो परिभाषा दी है ये दी है दोस्तों गेट्स ने। किसने? गेट्स ने। सारे आंसर आपको आंसर की के आधार पर ही बताए जा रहे हैं। नेक्स्ट देखिए 145, एक अच्छे अधिगम कर्ता की प्रमुख विशेषता निम्न में से कौन सी है? अच्छे अधिगमकर्ता की विशेषता पूछी गई है, चार ऑप्शन दे रखे हैं। तो सबसे पहली आती है इसमें इच्छा शक्ति, विल पावर होनी चाहिए, इसी के आधार पर वो अच्छे से इस चीज़ों को ग्रहण कर सकता है, सीख सकता है। A mind that found itself नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? A mind that found itself ये जो किताब लिखी गई ये सी डब्ल्यू बियर्स ने लिखी। ठीक है, सी डब्ल्यू बियर्स ने। 147 देखिए, तनाव को कम करने की अप्रत्यक्ष विधि का उपाय निम्नलिखित में से कौन सा है?
तनाव को कम करने की अप्रत्यक्ष विधि का उपाय निम्नलिखित में से कौन सा है? तो वो है दोस्तों आत्मीकरण। कौन सा? आत्मीकरण। 148, निम्नलिखित में से भग्नाशा का कौन सा कारण नहीं है? Which of the following is not the cause of frustration. 148 में पूछा गया भग्नाशा का कौन सा कारण नहीं है, तो वह सफलता। अरे सफलता में भग्नाशा नहीं होती भाई, फ्रस्ट्रेशन नहीं होती, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए एक सौ उनचास, किशोर के समायोजन की प्रक्रिया में शिक्षक का योगदान निम्नलिखित में से कौन सा है? शिक्षक किशोर के समायोजन प्रक्रिया में शिक्षक का योगदान निम्न ऑप्शंस में से कौन सा है, ये हमें बताना है। तो आकांक्षा का उचित स्तर तय करना, ठीक है, setting a proper level of aspiration. Next देखिए और लास्ट देखिए इस पेपर का 150, निम्न में से कौन सा सिद्धांत शिक्षण साधनों के चयन में मार्गदर्शक नहीं है? शिक्षण साधनों के चयन में मार्गदर्शक नहीं है। Which guiding principle from the following is not directive directives in selection of teaching aids. ठीक है, ये होगा भौतिक नियंत्रण का सिद्धांत, the principle of physical control, ये शिक्षण साधनों के चयन में मार्गदर्शक नहीं है। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने इस कॉमर्स के पेपर में भी देखे 30 प्रश्न। इसमें हम कह सकते हैं कि कुछ उस समय कंप्यूटर के क्वेश्चन भी डाले गए थे, एक एक्ट का सवाल भी डाला हमने इसमें देखा, बाकी मनोविज्ञान के सवाल हमने इसमें देखे। ठीक है, इसी प्रकार हम आगे भी इन प्रश्नों को देखते रहेंगे। जितने भी परीक्षा में प्रश्न हो चुके, लगभग मैं आपको बता चुका 35 से ज़्यादा पेपर हम आपके सामने लेकर आएंगे, जिसमें हम नहीं नहीं करते हजार प्रश्नों पे बातचीत कर लेंगे। आपको करना ये है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, लाइक करना है और अपने कमेंट्स करने हैं। ठीक है, तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नोट में।